Tweet है Amethi Seat को लेकर priyanka gandhi का Tweet है, ये बहुत इंटरेस्टिंग है। अमेठी की जनता को बधाई priyanka gandhi की तरफ से। देखिए अभी चुटकियां लेने का दौर भी शुरू हो गया है, अभी नतीजे नहीं आए हैं, लेकिन जो मार्जिन नजर आ रहा है,
मुझे यकीन था केएल शर्मा जीतेंगे, ये बहुत बड़ी खबर है। priyanka gandhi की बड़ी खबर यहां पर इस वक्त की सबसे बड़ी, priyanka gandhi ने इस बात को कह दिया। और सबसे बड़ी बात यह है कि priyanka gandhi ने चुनाव प्रचार के दौरान रायबरेली और अमेठी दोनों ही सीटों को एक टास्क के तौर पर लिया था। जैसे आप समझिए आपके दो हाथ हैं, अमेठी में और रायबरेली में रात रात तक प्रचार करना, पूरी ताकत झोंकना, और ये सोच करके ही वो वहां पर आई थी कि रायबरेली और अमेठी इन दोनों सीटों पर Congress के प्रत्याशियों को एक तरफ अपने भाई को और दूसरी तरफ केएल शर्मा को जिताना है।
बिल्कुल, लेकिन देखिए बड़े नेता भारतीय भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता खुद गृहमंत्री अमित शाह ने यहाँ से प्रचार प्रसार किया। priyanka gandhi ने अब ये Tweet कर दिया है क्योंकि उन्होंने स्थिति को भांप लिया है। अब रिएक्शन तो यहाँ पर स्मृति ईरानी का भी बहुत जरूरी हो जाता है, लेकिन इन सबके बीच डिबेट पर वापस चलेंगे। लोधी साहब कुछ कह रहे थे, जी बोले।
जो bjp की हार का जो नतीजा दिख रहा है इस समय, जो वो ओवर कॉन्फिडेंस बोल रहे थे 400 पार, आप देखिए 400 पार, उन्होंने क्या क्या वादे कर दिए। उन्होंने किसानों, जो किसान धरना दे रहे थे, 1000 लगभग किसान तो शहीद हो गए।
फिर से रोक रही हूं, कन्नौज सीट से अखिलेश यादव आगे चल रहे हैं, मैनपुरी सीट से डिंपल यादव, दोनों पति पत्नी आगे चल रहे हैं। अनुपम,
लेकिन बदायूं से आदित्य यादव पीछे हैं, ये बड़ी खबर है। बदायूं से आदित्य यादव पीछे और आजमगढ़ से धर्मेंद्र यादव, यानी कि सिर्फ बदायूं के अगर देखा जाए, क्योंकि बदायूं में दुर्विजय सिंह शाक्य को भारतीय जनता पार्टी ने उतारा था और वहां पर कड़ा मुकाबला है, लेकिन कन्नौज से अखिलेश यादव यहां पर आगे चल रहे हैं।
हाँ,
मैनपुरी में डिंपल यादव, कन्नौज से अखिलेश यादव, आजमगढ़ से धर्मेंद्र यादव और बदायूं से आदित्य यादव पीछे चल रहे हैं।
ये आदित्य यादव वाली सीट को लेकर भी, आदित्य यादव वाली सीट, बदायूं सीट को लेकर जरा लोधी साहब बताएं, क्योंकि जो यादव फैमिली है वो भी काफी कॉन्फिडेंट थी, लेकिन ये जो तस्वीरें आ रही हैं लोधी साहब,
नहीं, इसमें कोई दो मत नहीं, हम लोग जीतेंगे, थोड़ा सा पेशेंस रखें। या जो बदायूं सीट है उसमें जो समीकरण है वो हमारे फेवर में, वो भी हमारी समाजवादी पार्टी के परिवार का घर है।
और एक बड़ा अपडेट आ रहा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर के। नरेंद्र मोदी एक लाख वोटों से ज्यादा वोटों से आगे चल रहे हैं वाराणसी से।
और लगातार लगातार आगे ही चलते चले जा रहे हैं स्टार्टिंग से ही अनुपम। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभी तो फिलहाल एक लाख से ज्यादा वोट से आगे चल रहे हैं, लेकिन और यकीनन आने वाले वक्त में मार्जिन बढ़ेगा। वाराणसी सीट हो गई, अमेठी की सीट हो गई, बदायूं की सीट हो गई, हर एक तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। साथ ही साथ फैजाबाद को लेकर भी जानकारी मिल रही है, bjp गोंडा से भी आगे चल रही है।
और योगेश कुमार साहब इस वक्त वरिष्ठ पत्रकार हैं, वो भी हमारे साथ जुड़ गए हैं। योगेश जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी।
उत्तर प्रदेश की सियासी नब्ज को आप समझते हैं। आपने 2012 का भी चुनाव देखा, विधानसभा का 2014 का भी देखा, 2017 का विधानसभा चुनाव भी देखा, 2019 का लोकसभा चुनाव देखा और 22 का भी चुनाव विधानसभा का यूपी का देखा। ये दो लड़कों की जोड़ी ने उत्तर प्रदेश में कैसे अंडर करंट को भांपा, कैसे विरोध को भांपा, कैसे जनता के मन को भांपा और उसके बाद जो अब स्कोर आ रहा है वो स्कोर अपने पक्ष में लेकर के आ रहे हैं।
देखिए, उत्तर प्रदेश की जहाँ तक बात है और ये आकलन जो बाकी सारी लोगों ने भी करा था, एजेंसीज ने भी करा था, उससे बिल्कुल उल्टा और अंडर करंट की बात थी जो अभी तक किसी ने भांपी नहीं थी, वो आज दिखाई दे रही है रिजल्ट्स में।
जी।
जो बात हुई थी दो लड़कों की जोड़ी जो पूरे यूपी में घूम रही थी और जो एक नैरेटिव बनाया था कि ये संविधान खतरे में है, रोज़गार हम देंगे, हम राशन देंगे, मुझे लगता है यूपी में ये जो ये जो नैरेटिव था ये बड़ा तेज़ी से वर्क करा और यही रीज़न है कि bjp को इतना झटका या इतने लॉस यूपी में ही हो रहा है जिसकी उनको कभी उम्मीद नहीं थी।
नहीं, लेकिन सबसे बड़ी बात यह, इन सब चीजों का ज्यादा असर नहीं हो पाया, लेकिन उससे ज्यादा कहीं आपको नहीं लगता कि ऐसा असर बेरोजगारी का जो मसला था, जो रोजगार को लेकर के, पेपर लीक को लेकर के, जो युवा कहीं ना कहीं लगातार अपने बातों को उठाता
और ये जो चीज़ है जी।
यानी कि डेफिनेटली ये समझा
रहा है।
जी, मैं उसी पे आ मैं उसी पे आ रहा हूँ।
ये समझा जाए कि जो समाजवादी पार्टी जो india alliance की तरफ से नैरेटिव सेट करने की कोशिश की, वो लोगों के दिलों में घर कर गई,
ये बिल्कुल वही बात है। जो पेपर लीक मामला था, जो बेरोजगारी का मामला था, ये ऐसी चीज़ थी जिससे जितना भी युवा है, ना सिर्फ यूपी का, बाकी प्रदेश के बाकी राज्यों का भी, सभी युवाओं को कनेक्ट करा। और यही रीज़न है जो यूपी में परिणाम जितने पल उल्टे आए हैं। और एक बात और जो मैं ऐड करना चाहता हूँ, जो मेरी अपनी पर्सनल ऑब्जर्वेशन है, जो दलित वोट था यूपी में और जो
जी जी, बड़ी खबर से रोक रहे हैं आपको सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर इस वक्त की, शरद पवार ने नीतीश से बातचीत की है। बड़ी खबर यहां पर, नीतीश को इंडिया में आने का न्योता दिया है, सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर। और ये बहुत बड़ी खबर है जिस बात का अंदेशा लगातार न्यूज़ एटीन जता रहा था। शरद पवार ने यहां पर नीतीश कुमार से बातचीत की है, इंडिया गठबंधन में आने का न्योता दिया है। इसी से आप समझ सकते हैं कि जिस तरीके से जोड़ तोड़, आप यहां पर नंबर गेम की बात थी, वो नंबर गेम बनाने की यहां पर इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है,
क्योंकि धीरे धीरे जो तस्वीरें हैं वो क्लियर हो रही हैं, इसलिए बातचीत का दौर भी स्टार्ट हो गया है, फोन किया जा रहा है।
क्योंकि nda में फूट डालो, nda में फूट, क्योंकि nda में जिस तरीके से नीतीश को अगर अपने पाले में लाया जाता है तो उसका असर यहां पर होगा।
हाँ, हम्म हम्म
तो ऐसे में क्योंकि 272 का जो मैजिक फिगर है, जो सत्ता की चाबी के लिए जो फिगर है, उसके लिए अब देखिए शरद पवार ने यहां पर बात की है नीतीश से।
हम्म हम्म
आप समझ सकती है कि ये
बिल्कुल, बड़े बड़े नेता यहाँ पर संपर्क साधते हुए नजर आ रहे हैं। एक बार फिर से गैस का रुख करेंगे। जी, आप अपनी बात पूरी कीजिए, और आप कुछ कह रहे थे, सूत्रों के हवाले से कुछ जानकारी आपको भी मिली है।
सूत्रों के हवाले से नहीं, मेरा अपना पर्सनल ऑब्जर्वेशन है, यूपी में जो दलित वोट था और जो मुस्लिम वोट था वो बसपा के उसमें नहीं गया, वो वहाँ से छिटका है यूपी के, यूपी में कम से कम bjp से छिटका है और वो india alliance की तरफ गया है।
हाँ, हम्म
और यही रीज़न है एक जो इतना फैक्टर जो काम करा है समाजवादी पार्टी के लिए और congress के लिए कि एकदम सीट्स एकदम चेंज हो गई हैं।
हम्म
ये मेरा मानना है कि इसको अगर बड़ा माइक्रो लेवल में एनालिसिस कराया जाए सीट बाय सीट, आपको पता चलेगा कई सारा दलित वोट छिटका है। और बीएसपी जो सबसे बड़ी लूजर मुझे दिखाई देती है
ठीक है, सौरभ जी, आपका एनालिसिस क्या कहता है?
नहीं, मैं फिर से कह रहा हूं कि जनता जो है वो कुछ मुद्दों को लेकर के नाराज थी, तो उसने जो है वोट जो है भारतीय जनता पार्टी को नहीं किया। फिर भी अभी आंकड़े जो है इंतजार करने की जरूरत है, लेकिन समाजवादी पार्टी कोई ऐसे बड़े मुद्दे लेकर के नहीं आई थी जिसके आधार पर जनता ने उसको वोट किया हो।
सौरभ जी, लेकिन सवाल यहां पर गया, अभी आप कह रहे हैं इंतजार करने की जरूरत, मैं एक छोटी सी बात पूछ रहा हूं। 2019 का परिणाम आपको पता है, nda का स्कोर आपको पता है, अब जो स्कोर आप टेली में देख रहे हैं वो आप देख रहे हैं, नुकसान तो nda को है, एक बड़ा नुकसान उत्तर प्रदेश में है, इस बात को तो आप मानेंगे अभी?
बिल्कुल हाँ, नुकसान होता दिख रहा है अभी तो, लेकिन मैं कह रहा हूं कि कुछ जगहों पे मार्जिन बहुत कम है, जहां पर पांच हजार का मार्जिन है, दस हजार का है।
आप आप अनुपम, आप आप ये तस्वीरें देखिए जरा गेस्ट्स की, यहाँ पे ये तस्वीरें देखिए भारतीय जनता पार्टी के स्पोक्स पर्सन की, और कितने खिलखिलाते लोधी साहब नजर आ रहे हैं। क्या राज है लोधी साहब, बताएं
नहीं, इसमें कोई दो राय नहीं है। हंसने का कारण या मुस्कुराने का कारण यही है कि देश की जनता की जीत हो रही है और देश के मुद्दों की
क्या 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 मुद्दों को पुरजोर तरीके से उठाया जो आपको लगता है कि जनता के दिलों में घर कर गए, बताएं जरा। बेरोजगारी भी एक बड़ा मुद्दा हाँ,
आ, आप देख रहे हैं कि किसानों के मुद्दे थे, महिलाओं के मुद्दे थे, महंगाई का मुद्दा था और नौजवान का मुद्दा था, पर्चा लीक था, तमाम ऐसे मुद्दे थे जो जनता तक गए और जनता को समझ में आया कि हाँ, वो लोग ये सोच रहे थे कि इन्हों इनका अहंकार बहुत ज़रूरी है टूटना। इन्होंने तो महिलाओं की बात करते हो आप, तो महिलाओं के हाथरस की घटना हो, हमारे पिंकी लोधी की घटना हो, मनीषा वाल्मीकि की घटना हो, बदायूं की घटना हो, और तो और जो गोल्ड मेडलिस्ट महिलाएं थी उनको आज तक न्याय नहीं मिला।
नहीं नहीं राकेश जी, ये ये महत्वपूर्ण बात आपने कही, लेकिन लेकिन सवाल यहां राकेश जी ये सारे मुद्दे हैं, लेकिन आनंद दुबे जी सवाल ये होता है कि भारतीय जनता पार्टी विकास की बात करती है, भारतीय जनता पार्टी लोगों को राशन देने की बात करती है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी में आऊंगा आपके पास, केंद्रीय मंत्री बीएल वर्मा पीछे चल रहे हैं,
केवल जुमलेबाजी करने से कुछ नहीं होता है देश चलाने के लिए। जी वो तो लड़े ही नहीं चुनाव,
स्मृति ईरानी भी आगे चल, पीछे चल रही है, माफ कीजिएगा, ये बड़ी खबर।
SP Singh Baghel, sorry SP Singh Baghel के बारे में अपडेट है,
बीएल वर्मा नहीं लड़े थे।
हाँ,
केंद्रीय मंत्री पंकज चौधरी यहां पर आगे चल रहे हैं, केंद्रीय मंत्री कौशल किशोर पीछे चल रहे हैं।
कौशल किशोर पीछे चल रहे हैं,
ये बड़ी खबर, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आगे चल रहे हैं, केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी यहां पर पीछे चल रही हैं, बड़ा अपडेट।
बिल्कुल। तो ये कुछ केंद्रीय मंत्रियों का आंकड़ा हम आपको बता रहे हैं, कौन कौन पीछे चल रहे हैं। बीएल वर्मा पीछे चल रहे हैं, केंद्रीय मंत्री एसपी सिंह बघेल आगे चल रहे हैं और केंद्रीय मंत्री पंकज चौधरी भी आगे चल रहे हैं। कौन आगे चल रहा है, कौन पीछे चल रहा है, ये देखिए ये डेटा।
बिल्कुल बीएल वर्मा के बारे में शायद कुछ लगता है कुछ गलत अपडेट है, बीएल वर्मा क्योंकि चुनाव नहीं लड़े हैं तो आंकड़ा गलत अपडेट हो गया है शायद। मैं चाहूंगा आउटपुट से कि बीएल वर्मा की जरा प्लेट को अपडेट कर दिया जाए।
हाँ।
लेकिन सबसे बड़ी बात यह कि लोकसभा 2024 543 सीटें जो है, nda दो सौ बानवे, ये जो फिगर है देखिए, इसमें आप देखिए कि दो सौ बानवे में अगर आप देखें 233 यानी कि और अदर्स 18, यानी कि अगर इस 292 में फूट डाली जाती है नीतीश को या बाकी जो nda के साथी हैं उनको इधर अपने पाले में यहां पर india alliance कोशिश करता है लाने की, तो आप समझ सकती हैं कि इस स्कोर को 272 बनाने की अगर कोशिश की जाती है, क्योंकि अगर तो फिर यहां पर india alliance अपने आप को मजबूत करना चाहेगा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के पास 272 का जो स्कोर है वो नहीं है।
हाँ। हम्म। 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 नहीं, अभी अभी ये क्योंकि मजबूत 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 आंकड़ा है, यहाँ पर खेला करने की कोशिश की जाएगी। हम पीसीआर कुछ कह रहा है जी।
तो यहाँ पर ये हम आपको बता रहे हैं कि किस तरीके से ये यहाँ पर तस्वीर उभर करके सामने आ रही है।
जी
292 ये यहाँ पर फिगर है nda. और हमारे साथ बड़े मेहमान लगातार बने हुए हैं।
ठीक है,
आनंद दुबे लगातार हमारे साथ बने हुए हैं।
ठीक है, आनंद दुबे जी से।
आनंद जी, जिस तरीके की तस्वीर है, देखिए सामने वाले ने तो अभी नंबर भले ही उनके कम है, लेकिन शुरुआत कर दी है। शरद पवार ने नीतीश कुमार से बातचीत की है और भी लोग लगातार धड़े में लगे हुए हैं, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अब जोड़ तोड़ का खेल शुरू किया जाए।
नहीं देखिए, ये जोड़ तोड़ करने की कोशिश Congress पार्टी जितनी कर ले उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। nda जो है वो अटूट है और भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी है जिसको जनता ने सबसे ज्यादा समर्थन दिया है। अगर सभी दलों की बात कर लें, Congress तो अभी निन्यानवे पे ही है और निन्यानवे पे सांप काटता है तो नीचे भी आना पड़ता है। तो अभी थोड़ा इंतजार करिए, प्रयास जिसको जो करना है वो कर।
अच्छा, आप कह रहे हैं लोधी साहब अभी निन्यानवे पे नहीं पहुंचे हैं। लोधी साहब,
देखिए, निन्यानवे पे नहीं पहुंचे हैं, लेकिन इनकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं है। आज चंद्रबाबू नायडू जी को फ़ोन करने की जरूरत पड़ी है देश के प्रधानमंत्री जी को, जो कि कुछ टाइम बाद हो सकता है कि देश के प्रधानमंत्री भी ना हो, क्योंकि अब जो रुझान आ रहे हैं वो टोटल इंडिया गठबंधन की तरफ रुझान बढ़ते जा रहे हैं।
तो ये आप बड़ी बात कह रहे हैं कि हो सकता है वो प्रधानमंत्री ना हो।
और शाम शाम
आपका दूल्हा कौन होगा?
हाँ, इसमें
क्योंकि bjp तो यही कह रही है कि पांच साल के आप पांच प्रधानमंत्री चलाएंगे। आपका चेहरा कौन है?
चेहरा तो पता चल जाएगा, अभी रुझान आने दो, रिजल्ट आने दो, उसके बाद आपको चेहरा भी पता चल जाएगा और मजबूत चेहरा होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है।
चलिए आप चेहरा मत बताइए। योगेश जी, योगेश जी आप लगता है मेडिटेशन बीच बीच में कर ले रहे हैं, शायद कुछ आप अंदर से कहीं ना कहीं कुछ सोच भी रहे हैं कि क्या हो सकता है गणित, उसको आप मंथन कहीं ना कहीं देख कर कर रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यहां पर यह है कि भारतीय जनता पार्टी की अगर हम स्ट्रेटेजी की बात करें, आपको लगता है कि कैंडिडेट्स को रिपीट करना और कैंडिडेट्स का जो व्यक्तिगत विरोध था वो मोदी योगी के कामों पर कहीं ना कहीं ज्यादा पब्लिक के दिमाग में था, इसलिए वो व्यक्तिगत विरोध कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को ज्यादा नुकसान पहुंचाया कई सीटों पर।
देखिए, जहां भी कैंडिडेट्स की बात है, जब भी मैं यूपी में घूमा, लोगों को कैंडिडेट से बहुत प्रॉब्लम थी।
हम्म
बहुत बड़ी बात।
वो योगी और मोदी पे कम बोलते हैं, लेकिन कैंडिडेट से बहुत खुंदक खुंदक थी उनको, और वो खुंदक उन्होंने सीधा बटन में, मतलब पोलिंग बूथ पे दिखाई है।
हम्म
और एक और बात जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, जो सिटिंग गेटिंग का जो फॉर्मूला था, ये कहीं वर्क करा कहीं वर्क नहीं करा, लेकिन जो जो सिटिंग कैंडिडेट था उसका जो पाँच साल का काम था वो कभी ऐसा नहीं था कि जनता उससे बहुत खुश थी। जैसे पेपर लीक का मामला, उसमें एमपी कुछ नहीं कर सकता वहां, लेकिन वो बैकलैश किसको कर गया, सिटिंग एमपी को कर गया। चाहे बेरोजगारी था, चाहे वो सेंट्रल का मामला था, पेट्रोल था, महंगाई था, ये सारी चीज़ों का गुस्सा जो था वो बेचारे सिटिंग एमपी पे आ गया।
जहां जहां भी एमपी चेंज हुए हैं वहां तस्वीर थोड़ी बहुत चेंज हुई है।
नहीं, आपको ऐसा लगता है 2019 2019 में और 2014 में, योगेश जी क्योंकि आप वरिष्ठ पत्रकार हैं, इस बात को आपने भांपा भी होगा कि 2014 और 2019 में एक कहा जा रहा था मोदी जी और योगी जी के नाम पर आप किसी को खड़ा कर दीजिए, अगर कोई सभासद का चुनाव न जीत पाए लेकिन आप उसको खड़ा कर दीजिए मोदी जी और योगी जी के नाम पर, वो जीत जाएगा और बंपर वोटों से वो जीत हासिल करेगा।
लाइक मिसाल के तौर पर उत्तराखंड में जी जी।
लेकिन 2024 में ऐसा परसेप्शन नहीं क्रिएट हो पाया, चाहे कास्ट फैक्टर ऐसे हो चाहे बाकी ऐसे फैक्टर्स हो, ये एक बड़ा मुद्दा रहा।
लेकिन लेकिन कुछ कुछ सीटों पर कुछ कुछ सीटों पर अनुपम वो तस्वीरें भी देखने को मिली।
योगेश जी।
योगेश जी जैसे मंडी की सीट देख लीजिए आप, कुछ सीटें ऐसी होंगी जहां पर वो नैरेटिव सेट।